फिर आता है च, च से चपल, चपल का अर्थ अंग्रेजी में है, स्लिपर्स, तो कहिए मेरे साथ, च से चपल, आईए देखते हैं च लिखते कैसे हैं? फिर आता है च, च से चाता, चाता का अर्थ अंग्रेजी में है, अंब्रेला, तो कहिए मेरे साथ, च से चाता, चलिए देखते हैं च लिखते कैसे हैं? फिर आता है ज, ज से जग, जिसे अंग्रेजी में भी जग कहते हैं, तो कहिए मेरे साथ, ज से जग, चलिए देखते हैं ज लिखते कैसे हैं? फिर आता है ज, ज से जूला, जूला को अंग्रेजी में कहते हैं स्विंग, जिसे आप पार्क या बागीचे में दिखते हैं, तो कहिए मेरे साथ, ज से जूला, तो चलिए देखते हैं ज लिखते कैसे हैं? फिर आता है न, कहीं है मेरे साथ, जूला, चलिए देखते हैं लिखते कैसे हैं? झाल तो